तो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके फ़ोन के अंदर कुछ Smart Call Settings के बारे में। तो गाइस वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाली है। अगर गाइस आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है गाइस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पे डायलर में चले जाना है। गाइस यहाँ पे हम डायलर में आएंगे। डायलर में आने के बाद गाइस यहाँ पे आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। तो गाइस जैसे कि आपको पता होगा कि ये गूगल का डायलर देखने को मिलता है आपको। तो गाइस यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से यहाँ से हम थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं और सेटिंग में आपको आना है। सेटिंग में आने के बाद गाइस सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। गाइस अगर आप नंबर ब्लॉक करना चाहते हो तो यहाँ पे ब्लॉक नंबर का आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और गाइस यहाँ पे आप अननोन नंबर्स को ब्लॉक कर सकते हैं एक टिक के साथ। और गाइस अगर आपको कोई नंबर याद है तो गाइस आप अपने नंबर यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। हो सकता है गाइस आपकी जीएफ या फिर हो सकता है आपका बीएफ का नंबर हो, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है उसको ब्लॉक कर दें। मजाक कर रहा हूँ, बाकी आपके ऊपर है। तो गाइस इसके बाद अगर आप इसको अनब्लॉक करना चाहते हैं, क्योंकि बेसिकली याद तो आती है ना, तो इसको गाइस यहाँ से आप अनब्लॉक भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉलिंग अकाउंट का, इस पे आपको टैप करना है। इस पे आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस यहाँ पे कॉलिंग अकाउंट के अंदर गाइस आपको कॉल वेटिंग वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पे आप देखेंगे तो इनकमिंग कॉल सेटिंग्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो इस पर आप टैप करेंगे, इस पर टैप करने के बाद गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो flip to silence ringer guys अगर आप इसको एक्टिवेट करते हैं तो गाइस आपके आपके फोन गाइस आप अपने फोन को फ्लिप करेंगे तो आपका जो रिंगर है गाइस वो साइलेंट हो जाएगा। इसके बाद guys quiet ringer when lefted guys जैसे आपका, आपके पास कोई भी इनकमिंग कॉल आ रही है, ठीक है गाइस, और आपका फोन टेबल पर वगैरह कहीं भी रखा है, आप अपने फोन को उठाएंगे तो आपके फोन की रिंगटोन ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी, ठीक है। इंक्रीज रिंगटोन वॉल्यूम गाइस अगर आप चाहें तो इसको एक्टिवेट करेंगे। इसको एक्टिवेट करेंगे तो गाइस आपका फोन एक नॉर्मल मतलब मीडियम साउंड से स्टार्ट होगा रिंगटोन स्टार्ट होना, और वो जैसे जैसे गाइस आपका इनकमिंग कॉल आती जाएगी उसकी जो साउंड है वो बढ़ती जाएगी, ठीक है। फ्लैश वैन रिंगिंग गाइस अगर आप फ्लैश लाइट को जलाना चाहते हैं, मतलब आपके पास कोई भी इनकमिंग कॉल आती है और आप फ्लैश लाइट का यूज़ करना चाहते हैं तो गाइस इसको भी आप एक्टिवेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ इनकमिंग कॉल सेटिंग्स थी, I hope कि आपको पसंद आई होंगी। इसके बाद गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा Auto Answer का, इस पर आपको टैप करना है। इस पर टैप करेंगे तो गाइस यहाँ पे Auto Answer गाइस यहाँ से आप इनेबल करेंगे। इसको इनेबल करने के बाद गाइस यहाँ पे बोला जा रहा है डिले Auto Answer, तीन सेकंड बाद गाइस आपकी कॉल ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगी। आप चाहें तो इसको फाइव सेकंड या फिर टेन सेकंड भी कर सकते हैं, तो इसको हम टेन सेकंड कर लेते हैं, मतलब कि दस सेकंड बाद गाइस हमारी इनकमिंग कॉल ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगी, क्योंकि हमने उसको ऑलवेज पे रखा है। चाहे आपका फोन ब्लूटूथ से कनेक्ट हो या ना हो, बट वो दस सेकंड बाद आपकी कॉल ऑटोमेटिकली रिसीव हो जाएगी। अगर आप इसमें कुछ चेंजेस करना चाहेंगे, अगर आपका फ़ोन ब्लूटूथ से कनेक्ट हो तभी आपकी कॉल आंसर हो, मतलब कि आपको फ़ोन निकालना ना पड़े जेब से, तो ब्लूटूथ ओनली पर आप रखें और आपकी कॉल जो है वो ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगी। ओके गाइस, तो इस चीज़ का अपने हिसाब से आप एक्टिवेट कर सकते हैं, मतलब इस चीज़ का आप अपने हिसाब से ध्यान रख सकते हैं गाइस। बाकी यहाँ पे आप देखेंगे तो एडवांस सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको, तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो गाइस यहाँ पे आपको बहुत सारी सेटिंग्स देखने को मिल जाती है। जैसे कि गाइस क्विक रिस्पॉन्सेज पे क्लिक करना है आपको, तो क्विक रिस्पॉन्सेज गाइस अगर आप यहाँ से एक्टिवेट करते हैं, इनेबल करते हैं, तो आप इनमें से कोई भी मैसेज सेंड कर सकते हैं। मतलब किसी भी बंदे को कॉल कट करना चाहते हैं आप उस बंदे की, जैसे आपके पास एक इनकमिंग कॉल आएगी, आप उस बंदे की कॉल को कट कर दें और उस बंदे को एक मैसेज सेंड करना चाहते हैं तो वो मैसेज उसको सेंड कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे तो can't talk now, call me later, I will call you back, I I I will you call you right back, I will you call you later, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इनमें से कोई भी मैसेज आप उस बंदे को सेंड सेंड कर सकते हो उसका कॉल कट करने के साथ साथ। एक साथ दो काम हो जाएंगे। Show button for ending calls, आपकी कॉल भी एंड हो जाएगी और उसको मैसेज भी चला जाएगा अगर आप इसको एक्टिवेट रखते हैं तो। ठीक है गाइस, तो ये मैं ये जो फीचर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था जो कि गाइस मैंने आपको बता दिया। ठीक है, तो गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो मिस कॉल रिमाइंडर भी आप रख सकते हैं। मतलब ये कि गाइस आपके पास एक मिस कॉल आएगी तो गाइस वो आपको मिस कॉल आने के बाद आपको पता नहीं चलता, तो वो गाइस आपको रिमाइंड कर देगी। अगर आप इसको लिखेंगे थ्री टाइम तो गाइस आपको तीन बार वो रिमाइंड की जाएगी कि आपको मिस कॉल आई है। ओके गाइस, तो आप एक बार नहीं देख पाएंगे, दो बार नहीं देख पाएंगे, लेकिन तीसरी बार में आप इसको देख ही लेंगे। तो गाइस यहाँ पे आप इसको कॉल फॉरवर्ड कर सकते हैं। गाइस सेकंड वाला ऑप्शन है कॉल फॉरवर्डिंग, तो गाइस अगर आप कॉल फॉरवर्डिंग करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। कॉलिंग अकाउंट पर गाइस अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ खास देखने को नहीं मिलता। ठीक है, तो गाइस इसके बाद कॉलिंग अकाउंट आपका क्लियर हो गया। कॉल रिकॉर्डिंग के ऊपर गाइस मैंने पूरी वीडियो बनाई हुई है कैसे आप ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे, तो मेरे चैनल पर जाके आप देख सकते हैं। ठीक है गाइस, इसके बाद ये ये वही ऑप्शन हो गया गाइस क्विक रिस्पॉन्स इसका, तो यहाँ से आप इसको एक्टिवेट कर लें जो कि मैंने अभी आपको अंदर बताया था। इसके बाद गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा फ्लिप टू साइलेंस का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अगर इसको गाइस आप एक्टिवेट करते हैं तो आपके पास इनकमिंग कॉल आती है, तो आपको सिंपल तरीके से अपना फ़ोन उल्टा कर देना है, किसी भी टेबल पर रख देना है। तो मतलब फ्लैट सरफेस फ्लैट सरफेस हो, एक सार मतलब बिल्कुल एकदम शांत जगह हो जैसे कि ये है, तो इस पर अगर अपने फ़ोन को आप उल्टा करके रख देंगे तो आपकी कॉल जो है वो साइलेंट हो जाएगी। तो गाइस I hope कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो कर दो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब। तो गाइस मैं मिलता हूँ आपसे किसी अगली और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।